तो बोर्ड एग्जाम 2023 देने वाले सभी विद्यार्थियों के लिए आज हम लेकर आए हैं क्लास ट्वेल्व इंग्लिश विषय का मॉडल पेपर। आप सभी को पता है कि 2022 में जो आपका इंग्लिश विषय का पेपर हुआ था, वहाँ पर जो पेपर आपको दिया गया था वो भी 70 परसेंट सिलेबस से ही दिया गया था और इस बार भी आपका सिलेबस जो है सत्तर परसेंट ही है। तो यानी अगर आप इस मॉडल प्रश्न पत्र को अच्छी तरीके से देख लेते हो, जैसे मैं आपको बता रहा हूँ सॉल्व करना, ठीक है, सीख लेते हो, तो आपको बिल्कुल ऐसे ही प्रश्न आपको हूबहू देखने को मिलने वाले हैं बोर्ड एग्जाम में। तो सभी विद्यार्थी भाई क्लास को अंत तक देखेंगे। देखिए, सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर कुछ निर्देश नोट दिया जाएगा कि पंद्रह मिनट जो है आपके प्रश्न पत्र को पढ़ने के निर्धारित हैं। कुछ इंस्ट्रक्शंस मिलेंगे, इससे आपको ये पता चलेगा कि जो आपका पेपर है वो कितने सेक्शन में डिवाइड है। जैसे जो ये आपका क्वेश्चन पेपर है वो आपका फोर सेक्शन में डिवाइड है, ए बी सी और डी। अब ए सेक्शन में क्या करना है, बी सेक्शन में आपको क्या करना है, सी सेक्शन में आपको क्या करना है और डी सेक्शन में आपको क्या करना है। यहाँ पर ये भी लिखा है कि all questions from all the sections are compulsory, मतलब सभी सेक्शन करना अनिवार्य है। आगे यहाँ पर देखें तो यहाँ पर लिखा है marks are indicated against each question, प्रत्येक जो प्रश्न है उसका जो नंबर है वो उसी के सामने लिखा गया है, ठीक है। उसके बाद लिखा है कि read the question very carefully before you start answering them. ये लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट, इसको बहुत ध्यान से समझिएगा। देखिए, इंग्लिश विषय का पेपर है, आपको सबसे पहले प्रश्न को बहुत ही केयरफुली जो है पढ़ना पड़ेगा। पढ़ने के बाद ही उसका आंसर आप देना शुरू कीजिए, अदरवाइज जल्दबाजी में करेंगे तो दिक्कत हो जाएगी। यहाँ पर जो सेक्शन ए होगा वो रीडिंग पोर्शन होगा और इसमें आप सभी लोगों को एक अनसीन पैसेज दिया जाएगा, ठीक है। अनसीन पैसेज आपको क्या करना है, बहुत ही केयरफुली इसको पढ़ना है, ठीक। मैंने आपको अनसीन पैसेज को हल करने की ट्रिक भी बताई थी कि मैक्सिमम केसेस में आपको सबसे पहले क्या करना है कि जो आपको पहला प्रश्न दिया जाएगा, इस पहले प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़िएगा और इसका उत्तर आपको अनसीन पैसेज जो दिया जाएगा उसकी शुरुआत की एक से दो लाइनों में आपको देखने को मिल जाएगा, ठीक है ना। इस तरीके से अनसीन पैसेज को भैया आप सभी लोग सॉल्व कर लेना और वोकैबुलरी से भी आपके तीन क्वेश्चन आते हैं। तो जो विद्यार्थी भैया देखिए अनसीन पैसेज में अर्थ निकाल पाएंगे वही जो इसे सॉल्व कर पाएंगे। उसी तरीके से आपको आगे सेक्शन बी देखने को मिलेगा। सेक्शन बी आपका भैया बीस मार्क्स का होगा और इसमें आपको एक आर्टिकल लिखना रहेगा जो कि दस मार्क्स का होगा और जो आर्टिकल आपको लिखना है वो सौ से एक सौ पचास शब्दों में लिखना है। आर्टिकल को भैया रटा नहीं जा सकता है। आर्टिकल तीन आएंगे और तीन आर्टिकल में से के जो भी आर्टिकल आप अपने शब्दों में अच्छी तरीके से लिख सके उस आर्टिकल को आप लिखिएगा, ठीक है ना। आगे बात करें तो मैंने कह दिया कि आपके सिलेबस में दो प्रकार के लेटर हैं, एक लेटर टू द एडिटर और कंप्लेंट लेटर, ये दोनों तैयार कर लीजिए। मैंने आपको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट वाला एक तैयार भी कराया है, देख लीजिए। बाकी ये मैटर आपका जो आपकी समस्या है वो बदल सकती है, बाकी जो लेटर लिखने का फॉर्मेट है वो आपको अच्छे तरीके से आना चाहिए, क्योंकि फॉर्मेट के ही आपको दस मार्क्स मिलते हैं भैया, ठीक है ना। आप ऐसे में आर्टिकल में तो आपको एक दो मार्क्स कट भी जाएंगे, लेकिन आपने लेटर अगर अच्छे तरीके से अच्छे फॉर्मेट में लिख दिया है तो आपको पूरे मार्क्स मिल सकते हैं। आगे यहाँ पर हम बात करेंगे, इस तरीके से दो आपके दिए जाएंगे अथवा में लेटर, जो आपको आता होगा कर लीजिएगा। सेक्शन सी मैं आपको देखिए पूरा सॉल्व कराने जा रहा हूँ। ये ग्रामर पोर्शन होता है और ये पंद्रह मार्क्स का होता है। इसकी एक खास बात होती है कि अगर यहाँ पर ग्रामर पोर्शन में आप कुछ गलत नहीं करते तो भैया पूरे मार्क्स मिलेंगे, ठीक है ना। अगर छोटी मोटी त्रुटियाँ करोगे तो भैया नंबर कटेंगे। जैसे ग्रामर पोर्शन में सबसे पहले क्वेश्चन नंबर जो चार आता है, इसमें पांच बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं। कितने प्रश्न होते हैं? पांच बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं और ये बहुविकल्पी प्रश्न आपके वोकैबुलरी से होते हैं, ठीक है। वोकैबुलरी में मतलब जैसे मान लीजिए one word substitution, homophones, idiom phrases, ठीक है, सिनोनिम, एंटोनिम, यहाँ से क्वेश्चन जो है पुटअप किए जाते हैं पांच क्वेश्चन। जैसे बात करें यहाँ पर पहला क्वेश्चन पुट पुट किया गया that which can not be corrected is called, मतलब कहने का मतलब ये है कि वह जो ठीक ना किया जा सके उसे क्या कहते हैं। वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का क्वेश्चन है, उसे कहते हैं इनकरेजेबल। भैया ये याद होगा तभी तो आप ठीक कर पाओगे। तो लर्न करने वाला पोर्शन इसे आप भैया पढ़ते रहिए, कोई भी एक वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। आगे बात करें a phrase a bone of contention, ये तो सभी लोगों ने पढ़ा होगा, झगड़े की जड़, ठीक है। अ बोन ऑफ कंटेंशन का मतलब झगड़े झगड़े की जड़, ठीक। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा ये इडियम फ्रेजेस का है और इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा रीजन अ क्वारल का मतलब झगड़े की जड़ इसे बोलते हैं, ठीक है ना। उसके बाद बात करें यहाँ पर एक क्वेश्चन मैंने बता दिया सिनोनिम का आएगा, यानी समानार्थी शब्द की अगर बात करें तो यहाँ पर लिखा बेन, आप सभी लोग पढ़ते चले आ रहे हो, बेन माने होता है अभिशाप। अब आ, इसका सिनोनिम लिखना है आपको, देखना है, और काय माने अभिशाप होता है तो कर्स माने भी अभिशाप होता है, श्राप होता है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर थर्ड हो जाएगा। इस तरीके से आपको टिक कर लेना है, पूरे मार्क्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है, पूरा एक मार्क्स आपको मिलेगा। आगे बात करें तो लिखा है कि ऑलवेज स्पीक अ ट्रूथ। अब इसमें लिखा है कि which word in this sentence is an error, मतलब इस सेंटेंस में यहाँ पर एक छोटी सी एरर है, उसे आप पहचानिए। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप इस सेंटेंस को एक बार पढ़ने के पश्चात सबसे पहले इसके ऑप्शन देखिए, इससे आपको ये अंदाज़ा लग जाएगा कि इसमें क्या गलती हो सकती है। ट्रुथ में कोई गलती थोड़ी हो सकती है, ट्रुथ माने सत्य होता है तो होता है, तो ये ऑप्शन आपका बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। फिर स्पीक भी सही है, ऑलवेज भी सही है, आ ये आर्टिकल यहाँ पर गलत लगा हुआ है, ट्रुथ के आगे द, दा लगता है, आ नहीं लगता है, तो यहाँ पर सही कर लीजिएगा, ऑलवेज स्पीक द ट्रुथ होता है, आ ट्रुथ नहीं होता। तो इसमें यही पूछा गया था कि विच वर्ड, कौन सा वर्ड जो है this sentence is an error, मतलब यहाँ पर किस शब्द में एरर है, तो एरर यहाँ पर ए में थी, यहाँ पर द लगेगा, ट्रुथ के साथ द लगता है, याद रखिएगा।
अगला जो पांचवा आपका बहुविकल्पी प्रश्न होगा वो मैंने कह दिया एंटानिम होगा, एंटानिम सिनोनिम इस तरीके से। तो यहाँ पर देखिए एंटानिम यानी विलोम पूछा गया है एंशिएंट का। एंशिएंट का मतलब विलोम, एंशिएंट माने प्राचीन होता है और इसका जो विलोम, विलोम होता है वो मॉडर्न होता है, यानी आधुनिक, प्राचीन का आधुनिक होता है। उसके बाद आगे यहाँ पर आपको जो क्वेश्चन नंबर पाँच देखने को मिलेगा प्रश्न पत्र में, उसमें बोला जाएगा change any one of following indirect speech, मतलब आपको दो सेंटेंस दिए जाएंगे और आपको एक सेंटेंस को इनडायरेक्ट स्पीच में बदलना होगा। Assertive sentence, interrogative sentence, imperative sentence और एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, इतने सेंटेंस आप सीख लीजिएगा, क्वेश्चन इससे बाहर आपको एग्जाम में देखने को नहीं मिलेगा। जैसे आपको पहला क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, he said to me I shall help you, लिखा he said to me I shall help you. ये सेंटेंस सभी को पता है कि ये आपका सिंपल सेंटेंस है, यानी असर्टिव वाक्य, असर्टिव सेंटेंस है। असर्टिव सेंटेंस को बदलने के रूल आपको आना बहुत ज़रूरी है। क्या करते हैं, यहाँ पर देखिए ही लिखेंगे, सेड टू के बाद ऑब्जेक्ट है तो सेड टू को टोल्ड में बदल देंगे, उसके बाद मी है मी लिख देंगे, कामा डबल कामा हटाने पर दैट लगा देंगे। दैट लगाने के पश्चात जो यहाँ पर होता है सब्जेक्ट, इस सब्जेक्ट को हम क्या करते हैं रिपोर्टिंग स्पीच। देखिए सब्जेक्ट यहाँ पर जो है वो फर्स्ट पर्सन का है और आपने एक सूत्र पढ़ा है एक दो तीन S O N. First person का जो प्रोनाउन होता है वो रिपोर्टिंग स्पीच के सब्जेक्ट के अनुसार बदलता है, तो सब्जेक्ट ही है तो यहाँ आई के स्थान पर क्या लगा देंगे हम, ही लगा देंगे। उसके बाद यहाँ पर सैल है, क्योंकि इधर, अ, की जो सहायक क्रिया पास्ट टेंस में है तो सैल का शुड होना चाहिए, लेकिन सब्जेक्ट ही हो गया, ही के साथ क्या लगेगा, वुड लगेगा, तो यहाँ पर हम वुड लगा देंगे। ओके, वुड के बाद फिर आगे क्या हेल्प है तो हेल्प लिख देंगे। उसके बाद यू है, यू आपका सेकंड पर्सन का ऑब्जेक्ट है और second person change into object reporting speech के ऑब्जेक्ट के अनुसार। ऑब्जेक्ट रिपोर्टिंग स्पीच का मी है तो यहाँ पर ऑब्जेक्ट यहाँ पर क्या लगाएंगे, मी लगाएंगे। तो इस तरीके से ये आपका बन जाएगा, क्या बन जाएगा, ही टोल्ड मी, क्या लिखोगे, ही टोल्ड मी दैट, फिर आई के स्थान पर ही हो जाएगा और ही के साथ क्या लगेगा, वुड लगेगा। हेल्प you के स्थान पर क्या हो जाएगा, मी के अकॉर्डिंग चेंज हो जाएगा तो हेल्प मी हो जाएगा। इस तरीके से हो जाएगा he told me that he would help me, ऐसे आपको बदलना है। इसी तरीके से अगला सेंटेंस है he said to me please help me. आपको बता दें प्लीज़ वर्ड आ जाता है, मतलब समझ लीजिए इम्परेटिव सेंटेंस है और इम्परेटिव सेंटेंस में आपको रूल पता है कि जब भी वाक्य में प्लीज़ मिलता है तो वहाँ पर हम रिक्वेस्टेड लगाते हैं। तो यहाँ पर कुछ नहीं करना है, आपको लिखना है ही सेड टू को रिक्वेस्टेड में बदल देना है, मी लगा देना है और इम्परेटिव सेंटेंस में प्लीज़ वगैरह को हटा करके कंजक्शन केवल टू जोड़ देते हैं। तो आपको सिंपल है। बाकी देखिए मी फर्स्ट पर्सन वो चेंज हो जाएगा किसके अकॉर्डिंग, वो चेंज हो जाएगा ही के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर मी ऑब्जेक्ट के स्थान पर है तो ही का ऑब्जेक्ट हो जाएगा हिम, तो इसे बदलेंगे तो हो जाएगा ही, उसके बाद लिखेंगे रिक्वेस्टेड, क्या लिखेंगे, रिक्वेस्टेड लिखेंगे, उसके बाद मी लिखेंगे, उसके बाद प्लीज हटा देंगे, टू कंजक्शन लगा देंगे, हेल्प लिखेंगे, है ना, और उसके बाद मी किसके अकॉर्डिंग चेंज होगा, ही के अकॉर्डिंग, तो ही का ऑब्जेक्ट होता है हिम, तो हिम लिख देंगे, फुल स्टॉप लगा देंगे, कॉमा वॉमा कुछ नहीं लगाना है, इनडायरेक्ट आप बना रहे हो। इस तरीके से आप जो है डायरेक्ट को इनडायरेक्ट में बदलोगे। फिर आपको बी पार्ट देखने को मिलेगा, यहाँ पर भी दो मार्क्स आपको मिलेंगे, लेकिन कैसे मिलेंगे, combine any one, any one of the following direct as directed, मतलब यहाँ पर आपको सेंटेंस दिए जाएंगे, सिंथेसिस आपने पढ़ा है इनटू सिंपल सेंटेंस, ठीक, कॉम्प्लेक्स और कंपाउंड सेंटेंस बनाना सीखा है। जैसे यहाँ पर लिखा है सिंपल सेंटेंस बदलने के रूल सभी लोगों ने पढ़ा, जैसे लिखा है he is very fat he can not run fast, लिखा है ही इज़ वेरी फैट, वह क्या है, बहुत मोटा है, he can not run fast, इसलिए वो तेज नहीं दौड़ सकता है। तो लिख सकते हो ही इज, फिर टू का प्रयोग करोगे, टू फैट, ठीक, उसके बाद he can not, he can not के स्थान पर आपने ट्रांसफॉर्मेशन में पढ़ा है, क्या प्रयोग करते हैं, यहाँ पर प्रयोग करते हैं, देखिए ये आपका हो जाएगा ही इज वेरी के स्थान पर टू का प्रयोग करते हैं, फैट हो जाएगा, और ही कैन नॉट के स्थान पर टी ओ टू का प्रयोग करते हैं। इस तरीके से ही कैन नॉट आपका हट जाता है और ये आपका हो जाएगा रन फास्ट। रूल आता होगा तो आप कर ले जाओगे, ठीक है। और जब ऐसे वाक्य होता है और ऐसे चेंज करना होता है तो हम क्या करते हैं, इस टू के स्थान पर सो का भी प्रयोग कर देते हैं, ठीक, फैट, उसके बाद इस टू के स्थान पर ही कैन नॉट का प्रयोग करते हैं, यह रूल होता है, ठीक है। तो यहाँ पर कैसे आपको इसको सिंपल सेंटेंस बनाना है, he is too fat to run fast, okay, इस तरीके से ये बन गया। आगे देखिए अगला जो सेंटेंस दिया गया है वो दिया गया है she is rich she is not happy, ठीक है, वह अमीर है, he she is not happy, वह खुश नहीं है। तो आप लिख सकते हो ऑल्दो, ऑल्दो से इसे बना सकते हो, ऑल्दो शी इज रिच है, ठीक है, यद्यपि वह अमीर है, यट, फिर ऑल्दो के साथ यट का प्रयोग होगा, ठीक है, फिर भी वह खुश नहीं है। आप लिखोगे ऑल्दो, इसे आप ऑल्दो से बना दोगे ज़्यादा आसान रहेगा क्योंकि कॉम्प्लेक्स बनाना है। Although she is, she is क्या हो जाएगा रिच, उसके बाद यट का प्रयोग करना, फिर भी she is not happy, she is not happy, ये बढ़िया बन जाएगा। ऑल्दो शी इज रिच मतलब यद्यपि वह अमीर है, yet she is not happy, फिर भी वह खुश नहीं है। अब इस तरीके से दो मार्क्स, देखिए मैं आपको दोनों हल करके बता रहा हूँ, आपको केवल एक करना है, ठीक है, एकदम फ्री के नंबर है। यहाँ पर सी पार्ट में देखिए change any one of the following as directed, यहाँ पर देखिए आपको क्या पूछा जाएगा, आपको ट्रांसफॉर्मेशन में पढ़ा है passive voice, exclamative sentence, assertive to interrogative, interrogative to assertive, ये सब चेंज करना आपने सीखा है। तो वहाँ पर देखिए आपसे एक सेंटेंस पूछा गया, they will close all the shops, क्या लिखा है, they will close all the shops. आपको पैसिव वॉइस में बदलना है। पैसिव वॉइस बदलने के लिए आपको इसे, अ, अर्थ निकालने की कोई जरूरत नहीं। पैसिव वॉइस में सबसे पहले क्या करते हैं, ऑब्जेक्ट लिखते हैं। ऑब्जेक्ट यहाँ पर ऑल द शॉप्स होगा। क्या होगा, ऑल द शॉप्स। तो यहाँ पर ऑल, अब बहुत लोग क्या करते हैं, ऑल को जब लिखना शुरू करते हैं तो स्मॉल ए बना देते हैं। जब भी किसी वाक्य को लिखना भैया कैपिटल लेटर से आपको शुरू करना है। तो ये हो जाएगा ऑल द, क्या हो जाएगा, शॉप्स। पहले हम ऑब्जेक्ट लगाएंगे और ऑब्जेक्ट के बाद यहाँ पर देखिए विल है, क्या है, विल है, तो विल लगाएंगे और विल वाले वाक्यों में क्या करते हैं, will be, B जोड़ देते हैं। उसके बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म क्लोज, क्लोज की थर्ड फॉर्म क्या हो जाएगी, क्लोज्ड। क्या हो जाएगी, क्लोज्ड। उसके बाद बाई का प्रयोग करते हैं, फिर जो सब्जेक्ट होता है उसे ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो दे को ऑब्जेक्ट बनाएंगे तो ये हो जाएगा देम। उसके बाद फुल स्टॉप लगा देंगे तो हो जाएगा all the shops will be closed by them. इसी तरीके से अगला वाक्य है आपका poverty is really a curse. ठीक है, जो, अ, पॉवर्टी का मतलब गरीबता है, is reality अ कर्स अभिशाप है। तो इसे क्या बनाना है, एक्सक्लेमेटिव सेंटेंस। ठीक है, एक्सक्लेमेटिव सेंटेंस बनाने के लिए हम वाक्य को वाट या हाउ से शुरू करते हैं। तो इसे हम बना सकते हैं वाट अ कर्स। ठीक है, what a कर्स, इसे ऐसे बना सकते हैं what a curse poverty, और उसके बाद लिख सकते हैं इज, और इसके बाद एक्सक्लेमेशन चिन्ह जरूर लगा देंगे तो हो जाएगा what a curse poverty is. हमने कहा एक्सक्लेमेटिव सेंटेंस जो होते हैं वाट या हाउ से बनते हैं। इस तरीके से छः नंबर आपके कंप्लीट हो गए। आगे आपको मिलेगा, अ, छः नंबर और पाँच नंबर उधर ग्यारह नंबर कंप्लीट। आगे देखिए आपसे क्या बोला जाएगा, correct any one of the following sentence. आपको करेक्ट करना रहेगा। जैसे लिखा please knock on the door before you enter the house. आप लोगों ने सिंटैक्स पढ़ा है और आप लोगों ने ये भी पढ़ा है कि जो ऑन का प्रयोग होता है वो डोर के लिए नहीं होता। डोर के लिए सदैव क्या लगता है भैया, एट लगता है। तो यहाँ पर सही कर दीजिएगा, ऑन के स्थान पर एट लिख दीजिएगा। आगे लिखा है I am too happy to see you. ठीक है, तो हमने कहा इस टू के स्थान पर क्या लगा देते हैं हम, सो लगा देते हैं। तो I am so happy to see you. ठीक है, इस तरीके से आपका ये सही हो जाएगा। आगे बात करें और भी इसे देखिए, केवल सो लगा के नहीं, इसे आप ऐसे बदल सकते हो। देखिए ऐसे भी बदल सकते हो, I am so happy, उसके बाद आप लिख सकते हो that he can not see you, या कुछ भी करके सब्जेक्ट कैन not लगा सकते हो आप। ठीक है ना, क्योंकि कैन not तब लगाते हैं जब इधर प्रेजेंट में होता है। I am I can not लगाएंगे, अगर वाज वगैरह होता तो could not का प्रयोग कर देते। चलिए आगे देखते हैं। फिलहाल यहाँ पर इतना याद रखना कि इस टू के स्थान पर सो का प्रयोग होगा। आगे देखिए लिखा है use any one of the following pairs word in your own sentence, make the difference in their meaning clear. मैं आपको बता दूं यहाँ पर आपको, अ, दो वर्ड दिए जाएंगे डिफरेंट डिफरेंट, एकदम मिलते जुलते, और दोनों का आपको वाक्य के रूप में प्रयोग करना है। तो जब आप शब्दों का अर्थ निकाल पाओगे तो हिंदी में कोई भी आप एक वाक्य में उसे प्रयोग कर देना, उसका ट्रांसलेशन कर देना। जैसे यहाँ पर लिखा कैरियर, भैया कैरियर का मतलब होता है आजीविका। इसे जैसे मुझे बनाना है सेंटेंस के रूप में लिख सकता हूँ, we should study deeply for a good career. मतलब हमें शुड, हम शुड का मतलब चाहिए, स्टडी का मतलब पढ़ना, डीपली का मतलब गहनता से, गंभीरता से, फॉर अ गुड कैरियर मतलब एक अच्छी आजीविका बनाने के लिए हमें अच्छे तरीके से डीपली मेहनत करनी चाहिए। तो कैरियर का देखिए इस तरीके से हम क्या करते हैं, वाक्य में प्रयोग कर सकते हैं। यहाँ पर इस कैरियर का मतलब क्या होता है, इस कैरियर का मतलब होता है वाहक, मतलब ले जाने वाला। लिख सकते हैं we use a carrier in our bicycle to carry our luggage, मतलब जो है क्या कर सकते हैं, हम यूज कर सकते हैं कैरियर, कैरियर का मतलब वाहक, इन आवर बाइस्किल अपनी साइकिल में यूज कर सकते हैं वाहक का, टू कैरी आवर लगेज, जो कि हमारे लगेज को ले जाने में सहायक होगा। तो ये होता है कैरियर का मतलब वाहक, ले जाने वाला, और इस कैरियर का मतलब क्या होता है, आजीविका। इस तरीके से शब्दों को वाक्य के रूप में आपको क्या करना है, प्रयोग में लाना है, एक वाक्य के रूप में लिख के दिखाना है। फिर आगे ओ ए आर, और का मतलब क्या होता है, और का मतलब आपका आपको पता होना चाहिए मल्लाह होता है। और ये ओ आर ए फिजिक्स में, केमिस्ट्री में आपने पढ़ा है, अयस्क होता है, ठीक है। तो इसका भी वाक्य के रूप में आप कहीं पर भी प्रयोग कर सकते हो। आगे जो आपको पाँच नंबर का क्वेश्चन देखने को मिलेगा, translation the following into English, मतलब हिंदी से इंग्लिश में आपको क्या करना रहेगा, ट्रांसलेट करना रहेगा। तो देखिए ट्रांसलेट करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है कि जो भी ये आपको स्टोरी दी जाती है इसको अलग-अलग ऐसे वाक्य बना लीजिए। जैसे लिखा दो व्यक्ति साथ साथ यात्रा कर रहे थे, ठीक। तो सबसे पहले आपको जो ट्रांसलेशन करना है वो दो व्यक्ति साथ साथ यात्रा कर रहे थे, इतना मानिए बस ये सेंटेंस लिखा है। तो इसे लिख सकते हैं two persons were travelling together, ठीक है। साथ साथ ट्रेवलिंग टुगेदर, टुगेदर का मतलब आपस में यहाँ पर साथ साथ है तो टुगेदर लगेगा, two persons were travelling together, ठीक। फिर लिखा है रास्ते में उन्हें एक सराय में ठहरने का अवसर मिला, तो आप लिख सकते हो ऑन द वे मतलब रास्ते में, ठीक है। They got a chance to stay in an inn, ठीक है। एन का प्रयोग क्यों किया गया, क्योंकि यहाँ पर इन, ये inn I double N inn inn माने होता है सराय, ठीक। मैंने यहाँ पर लिख के भी आपको दिखाया, चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए मैंने लिखा है, आप लिख सकते हो two person were travelling together on the way they got a chance to stay in an inn, इतना आपने लिख लिया। फिर आगे स्टोरी में क्या बोला जा रहा था, आगे ये बोला जा रहा था कि उनमें से एक को सराय के दरवाजे पर रुपयों की थैली मिली। तो उनमें से एक को, तो आप क्या लिखोगे, आपको लिखना है वन ऑफ देम, उनमें से एक को, तो वन ऑफ देम क्या लिखोगे, one of them got a bag of money, bag of money, ठीक है, रुपयों की एक थैली मिली। तो यहाँ पर देखिए मैंने आपके समक्ष लिखा है, क्या लिखा है, मैंने लिखा है one of them got a bag of, bag लिख गया है, बैग लिख दीजिएगा, bag of money at the way of an inn, मतलब इसमें प्रश्न में क्या बोला गया था कि उनमें से एक को सराय के दरवाजे पर, ठीक है, तो एट द वे ऑफ या दरवाजे पर या रास्ते पर, क्या लिखा है, दरवाजे पर, रुपयों की एक सराय के दरवाजे पर, तो एट द डोर ऑफ लिख सकते हो या at the way of an inn, सराय के दरवाजे पर। उसके बाद आगे इसमें देखिए क्या बोला गया, आगे ये बोला गया कि दूसरे व्यक्ति ने कहा, तो दूसरे व्यक्ति ने भैया कहा, तो द सेकंड मैन सेड आप लिख सकते हो। और यहाँ पर वाक्य अगर ऐसे आपको डायरेक्ट स्पीच में दिया गया है तो ऐसे ही आपको लिखना है। तो दूसरे व्यक्ति ने कहा तो आप लिख सकते हो the second man said, comma double dot comma लगाओगे, फिर लिखा है कि इन रुपयों को बराबर बांट लें, तो आप लिखोगे divide these money in equal, ठीक है, बराबर रुपयों में बांटना है, तो divide these money in equal लिख सकते हो। तब, तब का मतलब देन का प्रयोग करोगे। उसके बाद देखिए देन, फिर पहले व्यक्ति ने कहा then the first man said, क्या लिखोगे, then the first man said थैली मुझे मिली है, तो अ, क्या then the first man said, पहले व्यक्ति ने कहा कि थैली मुझे मिली, I have gotten the bag, क्या, क्या लिखोगे, I have gotten the bag, अतः इसमें तुम्हारा भाग बिल्कुल नहीं है, तो so you did not have any share at all, ठीक है, इस तरीके से आपको बदलना है। इस पर दोनों व्यक्तियों का भैया क्या आरंभ हो गया, झगड़ा आरंभ हो गया। तो आप लिखोगे at this quarrel started between both of them, ठीक है, दो, दो मतलब दो, दोनों व्यक्तियों पर, तो यहाँ पर दो व्यक्तियों के लिए बिटवीन का प्रयोग करेंगे, बिटवीन बोथ ऑफ देम। आगे दोनों को लड़ता हुआ देखकर पुलिस वहां आ गई, तो लिखोगे seeing the fighting both police come there, ठीक। उसके बाद क्या लिखा है, और थैली वाले व्यक्ति को थाने लेवा ले गई, मतलब and took the man to the police station with the bag of money, ठीक है। तब, तब का मतलब देन फिर प्रयोग करेंगे, देन उस व्यक्ति के लिए दैट मैन लगाएंगे, अपने साथी से चलने की प्रार्थना की, यानी then that man requested to his companion, companion का मतलब होता है साथी, ठीक है, to go to the police station. फिर इस पर उसके मित्र ने कहा, इस पर उसके मित्र ने कहा, at this his friend said, इस पर, एट दिस मतलब इस पर, हिज फ्रेंड सेड मतलब उसके मित्र ने कहा, यदि इस थैली में मेरा भाग नहीं है, if I did not have share in this bag, ठीक है, तो मैं थाने क्यों चलूं, why should I go to the, go to the police station. इतना कहकर वो अपने नगर को चला गया। Saying this he went away to his city. तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर लिख दिया है, आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। ऐसे आप सभी लोगों को क्या करना है, इसका ट्रांसलेशन करना है। सिंपल लैंग्वेज में भैया आपको देखिए एक एक वाक्य पकड़ना है और उस तरीके से आपको उसका ट्रांसलेशन बढ़िया कर देना है, क्या दिक्कत है, ठीक है। इस तरीके से आपका जो ये सेक्शन सी होगा ये पूरा सॉल्व हो जाएगा। सेक्शन डी में लिटरेचर होगा जिसमें प्रोज, पोएट्री और सप्लीमेंट्री के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और साथ ही में आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न पूछा जाता है सेंट्रल आइडिया। मैंने कहा था लास्ट के तीन सेंट्रल आइडिया आप तैयार कर लीजिए, वहाँ से आपकी एक सेंट्रल आइडिया आ जाएगी। पांच चैप्टर है तो तीन तैयार करोगे तो एक तो पक्का आपकी फंस जाएगी, तो इस तरीके से तीन तैयार कर लीजिए, ठीक है। तो ये था भैया मॉडल पेपर, ऐसा ही बिल्कुल पेपर आपको देखने को मिलेगा एग्जाम में, ठीक है। तो ऐसे आप तैयारी करते रहिए, प्रश्नों पर ध्यान देते रहिए, ओके। जो आपका देखिए लिटरेचर आता है वो चालीस नंबर का आता है, तो लिटरेचर देखिए आप पढ़ते रहिए, आपको सब तैयार हो जाएगा धीरे धीरे, अभी समय है, ठीक है ना। चलिए मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।